मुंगई माता मंदीर जहां पर रोज जी जो है हजारों दर्सनार्थी तो आते है लेकिन यहां आगमन होता है भक्त भालू का 36 गड़ राज्ये के महा समुझी लेकर एक गाव मुंगई जो नेशनल हाईवे तीरपन से लगा हुआ है पटेवा और जलब के बीच पहाड़ी पर विराजमान माम मुंगई माता जी के मंदीर जहां भक्त भालू प्रते दिन माता के दर्सन करने और प्रसाद लेने दर्सनार्थियों के बीच पहुंचते है मंदिर में प्रते दिन साम पांच बजे पहाडों की उपर निवास करने वाला भालू का पूरा परिवार जैसी ही पुजर चना की घंटी बसती है भालू पूरे परिवार के साथ यहां मंदिर के प्रांगन पर पहुँच जाते है इस मंदिर में माता के दलसन करने वाले भक्तों को भालू के पार सदस्ती परिवार का इंतिजार रहता है और सभी स्रद्धालू भालू के परिवार को कोल्डरिंग्स पिलाने खिलाने के लिए कुछ नकुछ लेकर आते है बाक्त भालू पूजा के समय पुजारी के बुलावे पर पीछे पीछे चले आते हैं और पूजा के समय प्रसाज के साथ कोडरिंग्स का अनंद लेते हैं आपको बता दे कि विगप साथ आथ सालों से ये भालू यहां पहुंच रहे है भालू बड़े ही हिंसक जंगली जानवर है लेकिन इन मंदीर में पहुँचने वाले भालू ने कभी किसी सरदालू को नुकसान नहीं पहुँचाया है नौरात्रे के 9 दिन यहां मुंगई माता जी के दरसन के लिए सैक्रों लोग पहुंचते हैं इस मंदिर में लोगों की मनतों के जोद भी जलाये जाते है नौरात्र के 9 दिन भक्त भालु यहां अगमन होता है और लोग उसे खोल्डरिंग पिलाते है यह जगा बहुत ही फैमेस हो गया है क्योंकि भक्त भालू जो है नौरात्र में नौ दिन माता की सेव करने के लिए आते है मातमुसे एक्सप्रेस रिपोर्टर रेख रात्सा हूँ